हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? I hope सब ठीक ही होंगे। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें ऐसी ब्यूटी से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए। तो बिना किसी देरी के let's jump into the video. बहुत ही कमाल के मास्क का रिव्यू शेयर करने वाली हूँ। सो बेसिकली ये है Moroccan ghassoul facial body and mask kit. ये आपके चेहरे पर इतने अच्छे से काम करेगा, इतने अच्छे से काम करेगा कि आपको लाइक you know believe नहीं होगा। सो बेसिकली uh, जो इसके अंदर यूज़ किया गया है मेन इंग्रेडिएंट यानी कि मोरक्कन, तो उसके तो इतने फ़ायदे हैं ना कि मैं आपको क्या बताऊँ। तो मैं वीडियो के साथ साथ इसकी पैकेजिंग, इसके रिजल्ट्स, इसके बेनिफिट्स और इसका you know किस तरह use, how to use, how to apply, सारा कुछ आज की वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। तो कोई भी पार्ट आपने मिस नहीं करना है। मेक श्योर कि आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें क्योंकि आपको ये वीडियो में बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। सबसे पहले मैं इस मास्क की आप लोगों के साथ बात कर लेती हूँ कि मास्क है किस, मतलब क्या क्या है ये मास्क। सो ये मोरक्कन मोरक्कन ऑयल का मास्क है बेसिकली। एंड मैं आपको बता चुकी हूँ कि इसके अंदर मेन इंग्रेडिएंट यानी कि मोरक्कन का यूज़ किया गया है and hundred percent natural clay का यूज़ किया गया है इसके अंदर। और इसको बनाना भी इतना ज़्यादा आसान है कि मैं आपको क्या बताऊँ, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात कर लेते हैं इसकी पैकेजिंग की। सो गाइस, इसकी पैकेजिंग की बात की जाए तो आप देख सकते हैं कि फर्स्ट पर आपको मिल जाएगा मोरक्कन ऑयल, ठीक है। Then ये फेशियल किट जिस चीज़ पे बेस्ड है यानी कि Moroccan ghassoul facial body and mask kit. And then यहाँ पर आपको मिल जाएगा कि ये कंटेन करता है हाई परसेंटेज ऑफ सिलिका, ठीक है। और इसके अंदर M G two plus, C A two plus और के प्लस का यूज़ किया गया है और भी ज़्यादा ट्रेस मिनरल्स का इसके अंदर यूज़ किया गया है, ठीक है। And it is made up of hundred percent natural clay, no harsh benefits on your skin. तो आप इसे आराम से यूज़ कर सकते हैं अपने चेहरे पर, ठीक है। और ग्रीन और ब्लैकिश सिल्वर से आपको देखिए मिल जाएगा। Then clay कुछ इस टाइप का टेक्सचर बनेगा एंड इस टाइप से आपने इसे अप्लाई कर लेना है। सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस पर मिल जाएगी। अब यहाँ पर इसके बेनिफिट्स की बात की जाए, कुछ बेनिफिट्स मैं आपको बता देती हूँ इसके। आ, ये रिच एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स इसके अंदर है। It is rich with essential nutrients, भरपूर भरे हुए हैं इसके अंदर जो इसके अंदर यानी ऑल नेचुरल गैस्यूल पाउडर जो है वो प्रोवाइड करता है आपको एक्स्ट्रा नरिशमेंट आपके फेस पर। और जब आप इसे रिमूव करेंगे तो आपकी फेस कैसा दिखेगा, आपको हेल्दी दिखेगा, स्मूथ दिखेगा, सॉफ्ट दिखेगा और भी इसके बहुत ज़्यादा जो है आपको फ़ायदे पहुंचेंगे। ये हो गया। अदर जो इसके फीचर्स हैं, बेनिफिट्स हैं, वो भी मैं आपको बता देती हूँ। पहला जो मैं आपको बता चुकी हूँ, इसके अंदर बिल्कुल हंड्रेड परसेंट नेचुरल क्ले आपको देखने को मिलेगा। देन इसकी आउटस्टैंडिंग एबिलिटी है क्लिनस की, आपके फेस को क्लिनस करने की, आपके फेस को नरिश करने की, आपके फेस को कंडिश कंडीशनर यानी कंडिश करने की और आपकी स्किन को और भी काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स पहुंचाने की। और मैं आपको बता चुकी हूँ इसके अंदर हाई परसेंटेज में पाया जाता है silica, then M G two plus, then C A two plus, then K plus और भी अदर बहुत सारे ट्रेस मिनरल्स इसके अंदर पाए जाते हैं। नोट भी आपको मिल जाएगा इंफॉर्मेशन के लिए आपने जो है डायरेक्ट यूज़ यूज़ करना है, मैं आपको वो भी बता देती हूँ। देन आपको यहाँ पर क्वेश्चन भी मिल जाएगा, वार्निंग भी मिल जाएगी। देन आपको इसके इंग्रेडिएंट्स भी मिल जाएंगे, इसके अंदर क्या-क्या इस्तेमाल किया गया है। जो क्ले पाउडर है उसके अंदर सिंपल सा इंग्रेडिएंट मोरक्कन लावा क्ले बस, जो कि बिल्कुल नेचुरल है। जो क्ले पाउडर है आपको उसके अंदर सिर्फ एक नेचुरल इंग्रेडिएंट देखने को मिलता है जो कि है मोरक्कन लावा क्ले, और, और कुछ आपको इसके अंदर नहीं देखने को मिलेगा। जो एक्टिवेटर है उसके अंदर क्या यूज़ किया गया है, उसके अंदर इन्होंने यूज़ किया है एक्वा, ठीक है, देन वाटर यूज़ किया है, देन कार्बोमर यूज़ किया गया है, हाइड्रो हाइड्रोजनेटेड कैस्ट्रल ऑयल भी यूज़ किया गया है और भी इसके अंदर काफ़ी सारी चीज़ें यूज़ की गई हैं आपके फेस से रिलेटेड। बाकी आपको इसकी सारी इन्फॉर्मेशन भी यहाँ पर मिल जाएगी। इस साइड पे भी आपको वो सही सेम पेज देखने को मिलेगा। देन यहाँ पर साइड पर आप देख सकते हैं कि इसकी डिफरेंट लैंग्वेज में सारी की सारी इंफॉर्मेशन आपको देखने को मिलेगी और जो जो चीज़ें आपको इसके अंदर मिलेंगी वो भी यहाँ पर मेंशन किया है। कंटेंट इनसाइड, इसके अंदर जो भी कंटेंट है वो यहाँ पर आपको बता दिया गया है, ठीक है। अब ये तो हो गया जी हमारी पैकेजिंग। एंड ऊपर की तरफ भी आपको वही सेम पैकेजिंग देखने को मिलती है, नीचे की तरफ आपको एक्सपायरी डेट भी मिल जाएगी। सो बस यही इसकी पैकेजिंग है जो कि बहुत कमाल की है और सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहीं पर मिल जाएगी, ठीक है। अब मैं अंदर से आपको दिखाती हूँ कि ये अंदर से कैसा है। नॉर्मल हम इसे ओपन कर लेंगे। अब देखते हैं कि सबसे पहले हमें इसके अंदर क्या देखने को मिलेगा। सो गाइज़ ये देखें, सबसे पहले इसके अंदर हमें देखने को मिलता है क्ले पाउडर 40% जो कि 40 ग्राम का है, आपको देख सकते हैं आप यहाँ पर। देन इसके अंदर वही इसका ब्रांड मोरक्कन ऑयल, पीछे की तरफ सारी इंफॉर्मेशन किस तरह यूज़ करना है स्टफ और इंग्रेडिएंट मैं आपको बता चुकी हूँ। इसके अंदर मोरक्कन लावा क्ले के अलावा कुछ भी इस्तेमाल नहीं किया। ये तो है हमारा पाउडर जो हम यूज़ करने वाले हैं। अब नेक्स्ट इसके अंदर हमें क्या मिलेगा वो भी मैं आपको बता देती हूँ।
नेक्स्ट आप देख सकते हैं इसके अंदर आपको देखने को मिलेगा जो है मोरोकन ऑयल का एक्टिवेटर 60 परसेंट एक्टिवेटर जो कि 60 एमएल है। इसके भी आपको यहाँ पर सारे आ, मिल जाते हैं और इंग्रेडिएंट जो मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ aqua water hydrating castor oil perfume और भी जितने भी इंग्रेडिएंट हैं ठीक है वो सब भी आपको मिल जाएंगे। बस यही दो इंग्रेडिएंट इन्हीं दो इंग्रेडिएंट से हमें अपना मास्क रेडी करना है और इसमें कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें नहीं डालनी है। अब मैं आपको और चीज़ें दिखा देती हूँ कि हमें इसके अंदर जो है और क्या क्या देखने को मिलेगा। सो फर्स्ट जो मैं आपको दिखा रही हूँ वो है मिक्सिंग बाउल। ये इनकी बहुत अच्छी बात है कि इन्होंने इसके अंदर एक मिक्सिंग बाउल भी दिया हुआ है, बहुत क्यूट सा बाउल है ताकि आपको जो है ज़्यादा लाइक you know करना ना पड़े। आप कहीं पे भी बैठे हैं जस्ट आप मास्क बनाएं एंड अप्लाई कर लें। हमें मिक्सिंग बाउल भी मिलेगा इसके अंदर और इसके अंदर आपको मेजरिंग स्पून भी मिलेगा। जी हाँ, मेजरिंग स्पून भी मिलेगा जिसके एक साइड पे आपको ये देखें वन स्पून मिलता है और दूसरी साइड पे छोटा वाला यानी हाफ आप कह सकते हैं स्पून आपको देखने को मिलेगा। और लास्ट इसके अंदर हमें क्या देखने को मिलता है, लास्ट हमें इसके अंदर मिलेगा स्पैचुला जिससे आप इजीली अप्लाई कर सकते हैं, आपको बिल्कुल भी डिफ़िकल्टी नहीं होगी अप्लाई करने के लिए। स्पैचुला भी इसके अंदर प्रोवाइड किया है। लास्ट चीज़ जो आपको इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट देखने को मिलेगी वो है डायरेक्शन टू यूज़। इसी पर सारा कुछ लिखा है कि आपको इसे किस तरह से यूज़ करना है, कितना कितना लेकर यूज़ करना है। मैं वो भी आपको बताऊंगी इसे कैसे यूज़ करना है और कितना कितना लेकर यूज़ करना है, ठीक है। आपको एक मैनुअल भी इसके अंदर देखने को मिलेगा। सो गाइज़ ये तो थी वो सारी चीज़ें जो आपको इसके अपना मास्क बनाने के लिए आ चुके हैं। सो फटाफट से अपनी चीज़ें ले लेते हैं जो कि उन्होंने हमें दी हुई हैं। And this is a mixing bowl, ठीक है, हम इन्हीं का यूज़ करने वाले हैं यहाँ पर मिक्सिंग बाउल। अब जो है इसके अंदर हमने ऐड करना है अपनी चीज़ें यानी कि क्ले पाउडर एंड एक्टिवेटर, और उसके उसे किस तरह से किस हिसाब से डालना है ये देखिए हमें यहाँ पर उन्होंने मेजरिंग स्पून भी दिया हुआ है तो उस हिसाब से हम इसे डाल भी लेंगे। तो चलिए अब इसको डालना जो है हम स्टार्ट करते हैं कि कितना कितना हमें इसे डालना है। अब आपको किस तरह का मिक्सचर बनाना है वो मैं आपको बता देती हूँ। और सबसे पहले हम इसके अंदर डालने वाले हैं अपना क्ले पाउडर जो कि किट के अंदर आपको मिल जाता है। मैं दिखा चुकी हूँ, ये देखें ध्यान से डालिएगा, क्ले पाउडर की जगह एक्टिवेटर ना डाल देना, क्ले पाउडर ही हमें यूज़ करना है, इसके ऊपर बताया भी हुआ है। एंड इसके ऊपर ये ग्रीन कलर में है एंड इसके ऊपर जो है ब्लैक कलर का कैप है जिसे हमें पूरा ही हटाना होगा, ठीक है। आपको इसके अंदर कोई भी नहीं मिलता है, देखें इसके अंदर आपको पाउडर देखने को मिलेगा। अब आपको इसका जो लार्ज वाला स्पून उन्होंने यहाँ पर मेंशन किया हुआ है ना, ये वाला लार्ज स्पून आपको ये डालना है। लार्ज स्पून आपको इसका लेना है क्ले पाउडर का। मैं लार्ज से थोड़ा सा कम ले रही हूँ, ठीक है, आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से ले सकते हैं। देखिए लार्ज से मैंने थोड़ा सा, बिल्कुल थोड़ा सा हाफ लिया है।
अब मैं सारा का सारा इसके अंदर डाल दूँगी। ये देखिए मैंने इसके अंदर जो है अब अपना पाउडर भी डाल दिया है। अब नेक्स्ट जो है हमें इसके अंदर इंग्रेडिएंट डालना है, वो है हमारा एक्टिवेटर। ओके, हमें इसके अंदर एक्टिवेटर डालना है और एक्टिवेटर की bottle green sorry black colour में है एंड कैप इसका ग्रीन है, तो ये भी उसी तरह से खुलेगा। खोल लिया, अब ये लिक्विड ही फॉर्म में है, देख सकते हैं आप। ये देखें एक्टिवेटर बिल्कुल बाहर की तरफ आ रहा है। सो, हमें इसका आपको डालना है वन एंड हाफ स्पून, यानी ये वाला एक स्पून भर के और ये वाला आपको हाफ डालना है। लेकिन मैंने पाउडर की क्वांटिटी थोड़ी सी कम रखी है तो मैं बस वन स्पून ही लूँगी। ये देखिए थोड़ा सा आपको इसे प्रेस करके निकालना होगा हार्डली। ये देखिए ये मैंने ले लिया। अब मैं ये भी इसके अंदर डाल दूँगी। अब गाइस मैंने आप लोगों के सामने जो है अपना एक्टिवेटर और जो है अपना क्ले पाउडर दोनों चीज़ें इसके अंदर डाल ली हैं। अब बस हमें इसे अच्छे से मिक्स कर। तो गाइस ये देखें मैंने इसके अंदर एक्टिवेटर एंड अपना पाउडर दोनों डाल लिए हैं। बस अब हमने इनका स्पैचुला जो उन्होंने इसके अंदर प्रोवाइड किया है उसी की हेल्प से अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। सो गाइस इसका एक थिक सा पेस्ट बनेगा, आपको उसका अच्छे से थिक सा पेस्ट बनाना है। एंड इन्होंने इसके ऊपर मेंशन भी किया हुआ है मैनुअल के ऊपर कि अगर आपको एक्टिवेटर की ज़रूरत पड़े तो आप ले सकते हैं। सो, ज़रूरी नहीं है कि आपको मेजरिंग के हिसाब से ही लेना है। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि ये पेस्ट थोड़ा सा थिक नहीं हुआ है, बहुत ज़्यादा थिक है, थिन नहीं हुआ, तो आप इसमें डाल सकते हैं। तो लास्ट में मैं आपको दिखाती हूँ कि आपको कैसा मिक्सचर चाहिए। सो गाइस थोड़ी देर मिक्स ही करना पड़ेगा आपको, इतना मिक्स नहीं करना पड़ेगा। और मिक्स करने के बाद ये देखिए कितना स्मूथ पेस्ट जो है हमारे पास यहाँ पर बनकर रेडी है। आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा स्मूथ सा पेस्ट हमारा यहाँ पर बन चुका है। आपको भी सेम टू सेम इसी टाइप का कुछ पेस्ट चाहिए। मेक श्योर कि वो बहुत ज़्यादा थिक, बहुत ज़्यादा यानी कि थिक ना हो जाए और बहुत ज़्यादा थिन, बिल्कुल हमें पानी पानी भी नहीं चाहिए। आ, मुझे बीच में ऐसा लगा कि थोड़ा सा एक्टिवेटर और डल जाना चाहिए, तो मैंने इसके अंदर थोड़ा सा बिल्कुल एक्टिवेटर और डाला है और ये देखिए हमारा पेस्ट रेडी है। अच्छा, आप जब उसे अच्छे से मिक्स करेंगे ना तो वो थोड़ा सा थिन थिक थिक रहेगा, लेकिन उसे अच्छे से मिक्स करने के बाद वो थिन हो जाएगा। तो थोड़ा सा मिक्स करने के बाद ये मत सोचिएगा कि अरे ये तो थिक ही बहुत है, थोड़ा सा एक्टिवेटर और डाल देते हैं, फिर वो और पतला हो जाएगा। थोड़ी देर मिक्स करें, जब एक्टिवेटर पाउडर अच्छे से मिक्स हो जाए फिर आप देखें कि वो थिक है या फिर थिन, ठीक है, यानी बहुत ज़्यादा पतला है या फिर अभी अभी गाढ़ा गाढ़ा सही है। तो उसके बाद फिर आप इसके अंदर एक्टिवेटर डालें अगर आपको ज़रूरत है तो, बस तभी आपने डालना है, नहीं तो कोई भी ज़रूरत नहीं है ज़्यादा एक्टिवेटर इसके अंदर ऐड करने की, ठीक है। ये तो हमारा हो गया। अब मैं आपको बता देती हूँ कि आपको इसे किस तरह से जो है अपने चेहरे पर अप्लाई करना है, वो भी मैं आपको आ, साथ ही साथ में बता देती हूँ। सबसे पहले आप देख लें कि आ, हमारा जो यहाँ पर पेस्ट है, अच्छा सा नाइस सा पेस्ट वो बनकर रेडी।
सो गाइस, सबसे पहले मैं आपको लगाना किस तरह है उससे पहले बता दूं कि इसके और भी कितने बेनिफिट्स हैं। ये आपके skin से सारी इम्प्योरिटी, सारे डर्ट, सारे पोल्यूशन जो हमारे पोर्स के अंदर जो है ना फंस जाते हैं उन्हें सक करके निकाल लेता है, सारा हमारा फेस अच्छे से क्लीन कर देता है, ठीक है। और क्या करता है ये हमारे फेस पे जो एक्सेस ऑयल होता है उससे अच्छे से क्लीन कर देता है, उसे ऑब्जर्व कर लेता है। Then जो हमारे फेस पर जो है दूसरी प्रॉब्लम्स होती हैं उनका एक ये सोल्यूशन है। फेस को स्मूथ करने में हेल्प करता है, फेस को soft करने में बहुत बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। ब्लैक एंड वाइट हेड्स के लिए भी ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और भी इसके कई कई ज़्यादा बेनिफिट्स आपको देखने को मिलेंगे। आपकी skin को नरिश कर देगा, आपकी skin को ग्लो देगा, हेल्दी लुक देगा और भी बहुत सारे बेनिफिट्स आपकी skin को पहुंचाएगा। Then मैं फिर से बता दूं, हंड्रेड परसेंट नेचुरल क्ले का इस्तेमाल किया गया है तो कोई भी नुकसान आपके चेहरे को नहीं पहुंचेगा। ये तो थे इसके कुछ बेनिफिट्स। अब बताती हूँ इसे यूज़ कैसे करना है। आपने जो पेस्ट जो हमने अभी अभी पेस्ट प्रिपेयर किया है, रेडी किया है, इस पेस्ट का आपको मीडियम लेयर लेना है इसे स्पैचुला के की मदद से। Then उसे अपने फेस पर, नेक पर लगा लेना है तब तक जब तक ये सूख नहीं जाता। वैसे तो इन्होंने जो लिमिटेड टाइम दिया है वो है 10 से 20 मिनट, लेकिन अगर 10 से 20 मिनट में ये ना सूखा तो आपने इसे वॉश नहीं करना है, इसे सूखने देना है पूरा। Then आपने अपने फेस को वॉश करना है ना। वॉश करने के बाद आप क्या महसूस करेंगे, क्या फील करेंगे कि आपकी skin क्लीन हो गई है, रिफ्रेश हो गई है, नरिश हो गई है, स्मूथ हो गई है, soft हो गई है और भी इतने बेनिफिट्स आपको देखने को मिलेंगे। आपकी skin क्लियर हो गई है, क्लीन हो गई है। सो गाइज, ये था मेरा आज का वीडियो। I hope आपको पसंद आया। पसंद आया तो मेक श्योर कि आप वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को subscribe करें, बेल आइकन प्रेस करें ऐसी मज़ेदार इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। इंस्टाग्राम और फेसबुक पे फॉलो नहीं किया तो लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दिया है, आप मुझे वहां से जाके फॉलो कर सकते हैं। मैं मिलती हूँ आप सबको अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching.